हेलो दोस्तों, क्या हालचाल आप सभी के? उम्मीद है आप सभी ठीक होंगे। आज के वीडियो में अपन बात करने वाले हैं, जैसा कि एक वीडियो पहले भी मैंने अपलोड किया था और उम्मीद है आपने वो वीडियो ज़रूर देखा होगा। मैं बात कर रहा हूं प्यारे दोस्तों CUET 2024, CUET UG 2024 की। ठीक है दोस्तों, तो फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, लास्ट डेट कब है, फॉर्म की जो फीस है वो क्या है, वो सभी मैंने पहले वाले वीडियो में बता दी थी। CUET से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसके लिए मैं अलग-अलग से वीडियो लेकर आऊँगा। कोई भी दोस्त नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और यूट्यूब चैनल से आप कनेक्ट रहें। CUET से रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन हो वो सबसे पहले आपको मिलने वाली है इस यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो में आपसे मैं ये बात करने वाला हूं प्यारे दोस्तों कि CUET का जो फॉर्म है वो कौन अप्लाई कर सकता है, ठीक है, एज क्या रहने वाली है और इसके साथ में डॉक्यूमेंट्स अपने को क्या-क्या चाहिए, ये तीन इंफॉर्मेशन आज के लेक्चर में मैं बात करने वाला हूं। वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके बारे में आपको मैं डेफिनेट बताने वाला हूं, लेकिन पहले जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो मैं बताऊं। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं फॉर्म की, कि इसका जो फॉर्म है ना मेरे दोस्त, वो कौन-कौन भर सकता है। तो देखिएगा जरा, सुनिएगा इस बात को, काफी इंपॉर्टेंट है। प्रेजेंट में जो स्टूडेंट ट्वेल्थ में है, अभी रनिंग ट्वेल्थ बोर्ड चल रही है उसकी, वो इसका फॉर्म अप्लाई कर सकता है। इसके अलावा जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर ली, जो ट्वेल्थ पास आउट है, वो फॉर्म इसका अप्लाई कर सकते हैं। ओके डन। ट्वेल्थ जो अभी कर रहे हैं स्टूडेंट वो इसका फॉर्म भर सकते हैं और जिन्होंने ट्वेल्थ कर लिया है वो भी इसका फॉर्म भर सकते हैं। ओके डन। अब आ जाओ, फिर मैं सेकंड पॉइंट की बात करता हूं। यहां पर एज क्या रहने वाली है, एज कि कौन भरे कौन नहीं भरे। तो प्यारे दोस्तों एज के बारे में आपको मैं बता दूं कि पहले क्या था कि जब आईसीआर था तो उसमें एज का क्राइटेरिया था, लेकिन जब आईसीआर CUET के अंडर में आया और CUET ने कंप्लीट यहां पर एग्जामिनेशन को करवाया, तो अब इसमें क्या है कि एज का कोई क्राइटेरिया नहीं है। ठीक है दोस्तों, यदि आपके 16 है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, 17 है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, 18 है तो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मतलब एज का कोई क्राइटेरिया नहीं है। कोई डाउट? आ जाओ नेक्स्ट पॉइंट की यदि मैं बात करता हूं डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेता हूं। थर्ड पॉइंट क्या जाएगा अपना, डॉक्यूमेंट्स, कि जब आप फॉर्म को अप्लाई करें, देखो छोटी सी बात आपको मैं बीच में बताना चाहूंगा कि आप फॉर्म जब अप्लाई करें तो फॉर्म के साथ में जो भी इसकी कॉपियां हैं, चाहे अभी जैसे आप फॉर्म अप्लाई करोगे तो उसकी फोटोकॉपी आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि ये सभी चीज़ें आपको लास्ट टाइम में चाहिए। जब आपकी काउंसलिंग होगी, फॉर्म या मैं कहूँ कि जो आपको कैंपस मिलेगा वहाँ पर सभी ये डॉक्यूमेंट्स चाहिए, इसलिए इनकी एक एक दो दो कॉपी आपके पास होनी चाहिए। चाहे एडमिट कार्ड की मैं बात करूँ, अभी फॉर्म की कॉपी की मैं बात करूँ, आपका जो रिकॉर्ड वाला आएगा उसकी मैं बात करूँ, आपके रिजल्ट की मैं बात करूँ, इन सभी की आपके पास फोटोकॉपी होनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि अक्सर होता क्या है कि बच्चों को ये पता नहीं होता और वो इन चीज़ों को गायब कर देते हैं और लास्ट में इन्हीं परेशानियों को सामना करना पड़ता है। ओके डन, आ जाओ। डॉक्यूमेंट्स की यदि मैं बात करता हूं तो प्यारे दोस्तों इसमें आपको टेंथ की मार्कशीट चाहिए। क्या चाहिए मेरे प्यारे दोस्तों? टेंथ की मार्कशीट चाहिए। सेकंड मैं बात करूं, आपको यहाँ पर आधार कार्ड चाहिए। क्या चाहिए भैया जी? आधार कार्ड चाहिए। आधार कार्ड आपको यहाँ पर चाहिए। ओके, यदि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, वैसे ही आधार कार्ड से पूरा काम हो जाएगा। ओके डन। फिर इसके अलावा यदि मैं बात करूं, आपके पास जाति हो सकता है, आपके पास मूल हो सकता है। ओके डन, कास्ट सर्टिफिकेट और ये आपका हो गया। अब इसमें ये इसके बारे में इसको आप अप्लाई कर सकते हैं, पुराने में चल जाएगा नो डाउट। फिर इसके साथ में आपको क्या होना चाहिए, आपके पास फोटो होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए भैया जी? फोटो। अब ध्यान रखना, फोटो अभी आपकी करंट होनी चाहिए, करंट की फोटो। अब कई बार क्या होता है कि बच्चों के मन में डाउट होता है कि सर मैं तो चश्मा लगाता हूं या लगाती हूं, तो आप चश्मा लगाते हैं तो फोटो भी आप चश्मा पहनकर ही लगाएं, क्योंकि आप जब मैंने सेंटर पे जाओगे तो वहां तो लगाना पड़ेगा यार, तो आप चश्मा लगाकर ही आप फोटो खिंचवाएं। ओके, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपकी ओरिजिनल फोटो अभी की प्रेजेंट की फोटो होनी चाहिए। ओके डन, क्योंकि आपको फोटो जैसे एग्जाम देने जाओगे तब भी चाहिए, फॉर्म भर रहे हो तब भी चाहिए, जब काउंसलिंग के लिए आप कैंपस में जाओगे वहां भी आपको फोटो चाहिए। ओके डन। इसके अलावा आपको सिग्नेचर क्या चाहिए भैया जी? आपके सिग्नेचर। अब सिग्नेचर में ध्यान रखना, आप सिग्नेचर अभी वो करना जो आप मेन एग्जाम में करो, मतलब अभी आप जो सिग्नेचर करोगे ना फॉर्म में, वही सिग्नेचर आपका एग्जाम में होगा। जब आप एग्जाम देने जाओगे वहां पर सिग्नेचर होता आपको पता है, तो वही सिग्नेचर आपके होने चाहिए। ओके डन। आपने जैसे ट्वेल्थ बोर्ड में किया होगा, अब वो चाहे हिंदी में हो सकता है, इंग्लिश में किया है, या कैसा भी हो सकता है, बोर्ड में किया होगा वैसा ही कर देना, नो डाउट। तो सिग्नेचर आपका वही होना चाहिए, या फिर सिग्नेचर करो तो वो आपको याद रहना चाहिए, क्योंकि आप एग्जाम देने जाओगे तो वहां पर काम आएगा, फिर आप काउंसलिंग होगी तो वहां भी काम आएगा, फॉर्म। ओके डन। तो ये डॉक्यूमेंट्स है ये। ओके मेरे प्यारे दोस्त, क्या क्या? टेंथ की मार्कशीट, आधार कार्ड, जाति मूल, फोटो, सिग्नेचर, ये सभी डॉक्यूमेंट्स सही है। एस के बारे में मैंने बता दिया, फॉर्म के बारे में बता दिया। इससे पहले एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें बताया था कि फॉर्म के लास्ट डेट क्या है, एग्जाम कब है और कैटेगरी वाइज फॉर्म की फीस क्या रहने वाली है, करेक्शन रेट क्या है, सब कुछ मैंने उस वीडियो में बता दिया था। ओके डन। उम्मीद है जो इन्फॉर्मेशन दी है वो आपके समझ में आई होगी। आ जाओ, अब रुकना भाई साहब।
अब आप जो ये पोस्टर देख रहे हैं प्यारे दोस्तों, इसके लिए मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि आपकी ट्वेल्थ की जो एग्जाम है, अब ट्वेल्थ में आपके एग्रीकल्चर, बायोलॉजी, केमिस्ट्री होती है। एग्रीकल्चर की मैं बात करूं, 28 मार्च को आपकी एग्जाम पूरी हो जाएगी। सीयूईटी और जेट के क्रैश कोर्स स्टार्ट होंगे 29 मार्च से। Utthan Career Institute में ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड पे क्रैश कोर्स स्टार्ट होगा। लेकिन ध्यान रखना, जो बच्चा ऑफलाइन रहेगा उसके लिए क्रैश कोर्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। तो 29 मार्च से सीयूईटी और जेट, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों की मैं बात कर रहा हूं, जो बच्चा ऑफलाइन रहेगा उसके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। प्यारे दोस्तों, जबरदस्त टीम है, एक एक सब्जेक्ट की पांच पांच फैकल्टियां आपको मिलने वाली है। पांच फैकल्टी एग्रीकल्चर में, पांच फैकल्टी बायोलॉजी में, पांच ही फैकल्टी आपको केमिस्ट्री में मिलने वाली है और टॉप की टीम है, डॉक्टरेट फैकल्टी है प्यारे दोस्तों। तो आपका सपना है कैंपस में जाने का ट्वेल्थ के साथ या ट्वेल्थ के बाद। क्रैश कोर्स के लिए काफ़ी टाइम है अपने पास, दो महीने इस बार। 15 मई की आपके सीयूईटी की है और 2 जून की आपकी जेट की एग्जाम है। तो दो महीने मिल रहे अपने को, तो दो महीने में आराम से आप शानदार तैयारी करके आप अपने सपने को साकार कर सकते हैं। तो उम्मीद है दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं 29 मार्च को, उम्मीद है आप सभी जरूर आएंगे। जय उत्थान, विजय उत्थान। Thank you.